उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा की नई तारीख का ऐलान कर दिया है। ताज़ा जानकारी के अनुसार यह परीक्षा 22 दिसंबर को एक ही दिन में आयोजित की जाएगी। यूपी लोक सेवा आयोग ने गुरुवार 14 नवंबर को लंबे समय से चल रहे विरोध प्रदर्शन के बाद परीक्षा को स्थगित कर दिया था। आयोग ने शुक्रवार 15 नवंबर को परीक्षा की नई तिथि का ऐलान किया। पहले यह परीक्षा 7 और 8 दिसंबर को दो दिन दो पालियों में आयोजित होनी थी। यूपीपीएससी की आधिकारिक वेबसाइट uppsc.up.nic.in पर जारी ताजा नोटिस में लिखा है कि सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2024 जो दो दिवसों में दिनांक 7 व 8 दिसंबर 2024 को होनी थी, उसे अब एक दिवस में दिनांक 22 दिसंबर 2024 को दो सत्रों में आयोजित किया जाएगा। पहली पाली सुबह नौ बजकर तीस मिनट से ग्यारह बजकर तीस मिनट तक और दूसरी पाली दोपहर दो बजकर तीस मिनट से शाम चार बजकर तीस मिनट तक आयोजित की जाएगी। इस परीक्षा में 10 लाख से अधिक अभ्यर्थियों के बैठने की उम्मीद है। आरओ एआरओ प्रारंभिक परीक्षा को लेकर अभी भी छात्रों और आयोग के बीच गतिरोध बना हुआ है। आयोग ने पीसीएस व आरओ एआरओ प्रारंभिक परीक्षा की तिथि को लेकर स्थिति अभी स्पष्ट नहीं की है। अंतिम कैलेंडर नोटिस के अनुसार आरओ एआरओ प्रारंभिक परीक्षा 22 व 23 दिसंबर को प्रस्तावित है। आयोग के कैलेंडर के अनुसार शुरुआत में पीसीएस प्रारंभिक 2024 परीक्षा 17 मार्च को होनी थी, लेकिन आरओ एआरओ प्रारंभिक परीक्षा में पेपर लीक होने के कारण पीसीएस सहित पांच परीक्षाएं स्थगित करनी पड़ गई थी। पहली बार पीसीएस परीक्षा स्थगित होने पर इसे जून में प्रस्तावित किया गया, लेकिन समय पर परीक्षा नहीं कराई जा सकी। इसके बाद पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 27 अक्टूबर को प्रस्तावित की गई, लेकिन पर्याप्त संख्या में केंद्र उपलब्ध नहीं हो पाने के कारण आयोग ने दो दिन 26 एवं 27 अक्टूबर को परीक्षा कराने के लिए प्रदेश के इक्यावन जिलाधिकारियों से केंद्रों की सूची मांगी, लेकिन आयोग ने अक्टूबर में प्रस्तावित पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा को भी स्थगित कर दिया। अक्टूबर के बाद आयोग ने हाल ही में परीक्षा कैलेंडर जारी किया, जिसमें बताया गया कि परीक्षा 7 और 8 अक्टूबर को दो पालियों में आयोजित कराई जाएगी। कैलेंडर देखने के बाद छात्रों का गुस्सा फूट पड़ा और धरना प्रदर्शन किया गया। आयोग ने छात्रों के आगे झुकते हुए चौथी बार 14 नवंबर 2024 परीक्षा को स्थगित करने का निर्णय सुनाया। इसके एक दिन बाद गुरुवार को आयोग ने नई तिथि की घोषणा की है। आपको बता दें कि गुरुवार को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग छात्रों के आंदोलन के आगे झुका। आयोग ने छात्रों की वन डे वन शिफ्ट की मांग मानी। इसके लिए छात्र चार दिनों से आंदोलन कर रहे थे। बृहस्पतिवार को बवाल काफी बढ़ने के बाद आयोग को यह फैसला करना पड़ा। आयोग के भीतर हुई बैठक में जिलाधिकारी, कमिश्नर समेत तमाम अधिकारी मौजूद रहे। कई घंटे चली बैठक के बाद आयोग ने छात्रों के पक्ष में फैसला लिया। छात्रों की मांग मानने के अलावा आयोग के पास कोई रास्ता नहीं था। छात्र एक ही मांग पर अड़े थे कि परीक्षा एक दिन एक ही शिफ्ट में कराई जाए। गुरुवार को 7 व 8 दिसंबर 2024 को होने वाली पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2024 स्थगित कर दी गई थी। पीसीएस प्री के लिए ही फिलहाल मांग मानी गई। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा के लिए बाद में निर्णय लेने की बात कही गई। सरकार ने आरओ एआरओ के लिए उच्च स्तरीय कमेटी का गठन करने की बात कही। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा के संबंध में कमेटी ही अगला निर्णय लेगी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रयागराज में छात्रों की मांग का संज्ञान लिया और आयोग को एक दिन में पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2024 के संबंध में छात्रों से संवाद और समन्वय कर आवश्यक निर्णय लेने को कहा। मुख्यमंत्री कार्यालय की ओर जारी बयान में कहा गया है कि आरओ एआरओ प्रारंभिक परीक्षा 2023 के लिए आयोग द्वारा एक समिति गठित की गई है। समिति सभी पहलुओं पर विचार कर अपनी विस्तृत रिपोर्ट शीघ्र प्रस्तुत करेगी।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।